दोस्तों, यूपी में काबा, ये गाना नेहा सिंह राठौर ने गाया था, आपको याद होगा, विधानसभा चुनाव के समय में भी गाया था, दोबारा गाया, गाना वायरल होते ही नोटिस मिल गया। बाद में खबर ये भी आई कि उनके पति को नौकरी छोड़ने के लिए भी कहा गया है। लेकिन अब इस बात की चर्चा मैं क्यों कर रही हूं? अब इस बात की चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि लोग जो हैं नेहा सिंह राठौर के गाने के लहजे में ही पूछ रहे हैं कि यूपी में काबा हो, कानून का राज होने का दावा योगी जी करते हैं, लेकिन फिर कानून व्यवस्था पर सवाल क्यों उठ रहा है? दोस्तों, प्रयागराज के एक मामले की तस्वीरों ने यूपी में सबको दहशत में डाल दिया है, खौफजदा कर दिया है। पूर्व विधायक राजूपाल हत्याकांड में मुख्य गवाह उमेश पाल की दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी गई। इस हमले का आरोप मुख्तार अंसारी के गुर्गों समेत अतीक अहमद के गुर्गों पर भी लगा है। मगर सवाल सिर्फ एक ही कि क्या यूपी में सख्त कानून के बावजूद भी ये संभव था? ऐसे ही कुछ सवाल जो उठ रहे हैं आपको इस खबर में हम बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं Nation 360। दोस्तों, प्रयागराज में राजूपाल हत्याकांड के मुख्य गवाह उमेश पाल पर हमले से जुड़ी पूरी जानकारी और इस खबर पर शुरू जो चर्चा है, इस वक्त चर्चा का माहौल जो गर्म है, वो सारी जानकारी आपको हम आगे इस खबर में देने वाले हैं। मगर उससे पहले आपको दिखा देते हैं कि योगी जी ने कहा क्या है। वीडियो आपको दिखाते हैं दोस्तों, सबसे पहले ये वीडियो सुनिए आप। तो योगी जी कह रहे हैं कि माफियाओं को मिट्टी में मिला देंगे। योगी जी के यही तेवर दोस्तों पहले भी कई दफा दिखाई दे चुके हैं, जहां उन्होंने इसी तरीके से उंगली तान कर यही कहा है कि अपराधियों को जीने नहीं देंगे, यूपी में बिल्कुल अपराधियों का नामो निशान मिटा देंगे, माफियाओं का नामो निशान मिटा देंगे, माफियाओं को मिट्टी में मिला देंगे, बहुत सारी बातें। अब खबर आ रही है कि दिन दहाड़े प्रयागराज की सड़क पर अपराधियों ने उमेश पाल को गोलियां मारी, गोलियों से भून दिया, बमबारी की। जो गनर उनकी सुरक्षा में लगे थे उन दो गनर्स में से एक गनर की मौत की खबर आ चुकी है, एक की घायल की खबर आ रही है, गंभीर हालत बताई जा रही है। अब उस बीच उमेश पाल पर पहले से ही देखिए हमले की आशंका थी, समझिए इस बात को, पहले से हमले की आशंका थी। मामले में अतीक अहमद का नाम सामने आ रहा था पहले भी कि अतीक अहमद गैंग से इन, आ, उमेश पाल साहब को खतरा है, और उसके बाद अब खबर देखिए सामने आ रही है कि दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी गई और अभी भी अतीक अहमद का नाम ही सामने आ रहा है, उसी पर आरोप लग रहा है दोस्तों, उसी अतीक अहमद पर आरोप लग रहा है जिस पर 18 साल पहले पूर्व विधायक राजू पाल को इसी तरह दिन दहाड़े मारने का आरोप था। अभी इस पूरे मामले में अतीक अहमद के बेटों की गिरफ्तारी की खबर भी सामने आ रही है।
जो सीसीटीवी फुटेज वायरल हुआ है, सामने आया है, वो वीडियो तो हम आपको नहीं दिखा सकते हैं दोस्तों, क्योंकि बहुत हिंसा उसमें दिखाई दे रही है और मीडिया एथिक्स के मुताबिक हम वो हिंसा आपको नहीं दिखा सकते हैं, मगर आपको इस हमले से जुड़ी तमाम वो तस्वीरें जो सामने आ रही सीसीटीवी फुटेज से, वो आपको तस्वीरें एक एक करके स्क्रीनशॉट्स जो हैं वो दिखा रहे हैं इस वक्त स्क्रीन पर। वो देख पा रहे होंगे आप इन तस्वीरों में जो दिख रहा है, बेशक आप उसको समझ पाने में थोड़े सक्षम ना हो पाए, इसीलिए मैं आपको बताना चाहूंगी कि साफ सीधे तौर पर ये दिखाई दे रहा है दोस्तों इन सभी तस्वीरों में कि जितने भी हमलावर थे जिन्होंने हमला किया उमेश पाल पर, वो रेखी लगाकर रखे थे, यानी पहले से ही राह तक रहे थे, जैसे ही गाड़ी आएगी हमला कर देंगे। और हुआ भी वैसा ही, जैसे ही उमेश पाल अपने दोनों गनर्स के साथ गाड़ी से उतरते हैं, अपने घर के बाहर उनके ऊपर ये हमला हो जाता है। सोचिए, ये कानून है, उन पर, उनकी गाड़ी पर, दोनों गनर्स पर जैसे ही वो वहां पहुंचते हैं, गाड़ी से उतरते हैं, हमला हो जाता है। अब पूछा जा रहा है कि यूपी में काबा। इसके अलावा वो खबरें भी आपको दिखा देते हैं हम दोस्तों, जिन खबरों में कुछ बातें कई सवाल खड़े कर रही हैं, वो सवाल खबरों के हवाले से हम आपसे पूछेंगे। दोस्तों नवभारत टाइम्स की खबर इस वक्त आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। कुछ अहम बातें इस खबर में कही गई हैं जो मैं आपको बताना चाहूंगी। आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं वो खबर। इस खबर में लिखा है कि प्रयागराज पुलिस का सूचना और सुरक्षा तंत्र दोनों फेल हो गए हैं। खुफिया एजेंसियों से लेकर जिले में तैनात पुलिस और प्रशासन के हर अधिकारी को इस बात की जानकारी थी कि उमेश की जान को लगातार अतीक गैंग से खतरा है। पुलिस प्रशासन उमेश को दो गनर दिलाने के बाद आश्वस्त हो गए कि अब कुछ भी नहीं होगा। ध्यान से सुनिए दोस्तों जो भी इस खबर में कहा गया है, क्योंकि इसके आधार पर आप आकलन कर पाने में इस पूरी खबर का सक्षम हो पाएंगे। तो कहा गया है कि दो गनर देने के बाद जो योगी जी का पुलिस प्रशासन है, जो पूरा कमिश्नरेट है, वो पूरी तरीके से आश्वस्त हो गए, चिंता मुक्त हो गए कि अब हमला नहीं होगा और सारी सिचुएशन जो है वो काबू में है। पुलिस और खुफिया एजेंसियों के मुखबिर तंत्र को, यानी जो सूचना पहुंचाते हैं, खुफिया एजेंसियां जो सूचना पहुंचाती हैं कि यहां पर हमला हो सकता है, वहां पर हमला हो सकता है, उस खुफिया एजेंसीज को दोस्तों इस हत्याकांड की कहीं से कहीं तक भनक नहीं लगी। जबकि कमिश्नरेट सिस्टम लागू होने के बाद जिले में अफसरों और फोर्स की संख्या बढ़ा दी गई थी, ये भी खबर सामने आई। ये खबर आगे ये भी कहती है कि जिन दोनों वरिष्ठ अफसरों को सुरक्षा के लिए रखा गया था, ये दोनों वरिष्ठ अफसर पहले भी प्रयागराज में ही दो अहम तैनातियों पर एक साथ रह चुके हैं, मगर उस दौरान भी इनके आपसी मनमुटाव की खबरें काफी आम थी। यानी इन दोनों ही अफसरों के बीच जो है अनबन थी, पटती नहीं थी दोनों की एक दूसरे से, सरल शब्दों में कहूं तो। देखिए, बावजूद इसके इन दोनों ही वरिष्ठ अफसरों के तौर पर इनको गनर्स के तौर पर तैनात किया गया, जैसा ये खबर कहती है। इतने सवालों के बीच योगी जी का मिट्टी में मिला देने वाला बयान जो है वो काफी सुर्खियां बटोर रहा है, काफी वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर दोस्तों। तो सवाल ये कि मामला सुलझेगा या नहीं? योगी जी की गर्जना जो अभी इस वक्त सदन में दिखाई दे रही है, सुनाई पड़ रही है कानों में जोर जोर से कि हम मिट्टी में मिलाने का काम करेंगे माफियाओं को और यूपी से अपराध को एकदम भगा देंगे, छूमंतर कर देंगे। पहले भी बोल चुके हैं कि यूपी अपराध मुक्त हो जाएगा, अपराधी मुक्त हो जाएगा, गुंडा मुक्त हो जाएगा, यूपी में कानून का राज है। तो योगी जी की ये जो गर्जना है ये कानून व्यवस्था में सुनने को मिलती है या नहीं मिलती है दोस्तों, इसका इंतजार बेसब्री से किया जा रहा है। हम भी कर रहे हैं, आप भी कीजिए। जैसे ही उनकी गर्जना कानून में भी दिखाई देगी हम फिर हाजिर हो जाएंगे उनकी तारीफ लेकर दोस्तों। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।